साथियों, sansevieria का प्लांट लगाना बहुत ही आसान होता है। कटिंग से आप इसे पानी में भी लगा सकते हैं, मिट्टी में भी लगा सकते हैं और दोनों ही तरीके से बहुत ईज़िली ये लग जाता है। ये एक नई वैरायटी मुझे दिखी अपने नेबर के पास से, मैं मांग कर लाई हूँ। आप ये देखिए कितना खूबसूरत सा लग रहा है। इसके लिए मैंने ये मिट्टी का एक ये पॉट लिया है। ये दही जमाने का मेरा पॉट था, बट कुछ दिनों पहले ये थोड़ा ख़राब हो गया था तो मैंने इसमें दूसरा कोई प्लांट लगाया था। अभी इसे खाली करके साफ़ करके मैं लाई हूँ और जब लगाना था तो ये बीच में मैंने होल कर दिया था पेचकस से। तो इस तरीके से अभी मैं इसी में इस कटिंग को लगाऊंगी। इसके लिए कोई अलग से मिट्टी मैंने नहीं तैयार की है। पोरसी रेतीली मिट्टी, सैंडी सॉइल है मेरे पास में, बस वो मैंने लिया है और उसे इस पॉट में मैंने भर दिया। ये दो इंच डेप्थ वाला ही पॉट है और चौड़ाई तो इसकी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए मैंने कहा कि कटिंग इसी में लगाते हैं। इसमें सिर्फ मैं ये वुड ऐश मिक्स कर रही हूँ, लकड़ी का राख है ये, जो हमारे प्रेस वाले भैया हैं मैं उन्हीं से हमेशा मांगती हूँ और वो मुझे हफ्ते में एक बार एक थैला भर के दे जाते हैं। तो अब जब मैंने वुड ऐश इसमें मिक्स कर दिया है तो और भी ये मिट्टी पोरस हो गई और बिल्कुल किसी तरीके से कीटाणु से मुक्त हो गई है। अब इसमें मैं लगाने के लिए ये जो sansevieria का मैंने दो लीफ लेकर के आई हूँ, इसकी कटिंग करूँगी। आप सब जो मेरे पुराने साथी हैं, आप लोगों को मालूम होगा कि मेरे पास में sansevieria के अभी तक दस बारह वेराइटी हो गए हैं, बट ये वाली वेराइटी मेरे पास नहीं थी। इतना हार्ड है इसका ये जो लीफ है ना, कैंची से काटने में भी बहुत मुश्किल मुझे हो रही है। आप देख रहे हैं। और ये देखिए इसकी थिकनेस बीच में इतना ज़्यादा हार्ड है, ऐसे लग रहा है जैसे कि ये लकड़ी है बिल्कुल, लेकिन फिर भी मैंने काटा। ये देखिए इसकी थिकनेस देख रहे हैं बीच में, ये देखिए ऐसे लग रहा है जैसे कि गत्ता होता है ना, उत, उतनी इसकी कड़ाई है इसके पत्तों की। अब इसे जिस टाइम लगाना हो उसी वक्त काटने के लिए मैं मशवरा देती हूँ, इसलिए ताकि आपको ये पता होता है कि नीचे वाला जो भाग है उसका वो कौन सा है। अगर पहले से काट के आप रख देते हैं और बिल्कुल निशान नहीं लगाएं तो उल्टा पुल्टा हो जाता है, उसमें थोड़ा सा रूटिंग होने में मुश्किल होती है। तो अभी सामने सामने मैंने काटा, जो नीचे वाला पत्ती का भाग होता है वो नीचे की तरफ मिट्टी में दबाना होता है। अब इसी तरीके से दोनों पत्तियों को काट के मैंने लगा दिया और ये सात टुकड़े हुए थे और बीच वाला जो लगाया है ये एक छोटा सा उसके अंदर टिप था। अब इतनी आसानी से ये sansevieria लगता है। अगर पुराने आप सब मेरे सब्सक्राइबर हैं तो आप सबने देखा होगा कि बहुत आसानी से बहुत सारे आ, मैंने sansevieria के वेराइटी लगाए हैं और इसी तरह से कटिंग से। अब ये लगा दिया तो चूँकि मिट्टी मेरी सूखी थी तो उसमें वाटरिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जितने भी मैंने कटिंग लगाई है उसको मिट्टी होल्ड कर ले, जज्ब कर ले और उसकी पकड़ थोड़ी सी मजबूत हो जाए। और फिर इसे हम किसी किनारे में रख देंगे। किनारे में रखने के लिए हम इसलिए मशवरा देते हैं कि किनारे में रखने से ये होता है कि कटिंग हिलती नहीं है ज़्यादा। कटिंग ज़्यादा मर तब जाती है जबकि हम इसे कहीं बीच में रख देते हैं और उसे बहुत ज़्यादा हिला डुला के आ, देखते हैं कि अरे इसमें रूटिंग हुई कि नहीं हुई, रूटिंग हुई कि नहीं। तो भैया ऐसा ना करिए, कटिंग अब आपने लगा दी है, इत्मीनान से हफ्ते भर के लिए इसे कहीं किनारे रख दीजिए और हफ्ते भर के बाद फिर से आप इसमें चेक कर लीजिएगा, अगर इसमें पानी की ज़रूरत हो तो फिर से तब आप पानी डालिएगा बिल्कुल ड्राई हो जाने के बाद। अब आपको मैं एक कटिंग दिखाऊंगी इसमें पानी डालने के बाद जो आ, कुछ दिन आ, महीने दिन पहले मैंने दो पत्तियां एक प्ला, ये प्लास्टिक का जार था उसमें डाल दिया था। ये देखिए उसमें पानी था और देखिए पानी में किस तरीके से ये वाला sansevieria रूट्स आप देख रहे हैं। और रूट्स के अलावा जो मुझे आनंद आ रहा है वो सिर्फ ये है कि अभी जब मैं ये कटिंग लगाने लगी थी तो मैंने इसको देखा है तो मेरे आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा कि इतने अच्छे से इसमें दो नए बेबी प्लांट निकल आए हैं। तो इस तरह से sansevieria लगाना बहुत ही आसान है, आप भी ज़रूर लगाइएगा। और इस वाले वैरायटी का अगर नाम आपको पता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। आप सब गार्डनिंग करते रहिए, हैप्पी गार्डनिंग। फिर जल्दी ही कोई नए विषय पर वीडियो लेकर के आपसे मिलने आती हूँ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।